हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे एक नया टॉपिक जिसका नाम है Nature of roots. वैसे तो देखा जाए तो ये एक्सरसाइज 4.4 का टॉपिक है एनसीईआरटी के हिसाब से, लेकिन मैंने सोचा अगर मैं आपको पहले करा देता हूँ तो एक्सरसाइज 4.3 के कुछ क्वेश्चंस को समझने में आपको आसानी होगी। जब हम 4.4 पढ़ेंगे तब दोबारा पढ़ लेंगे इसको तो आपका रिवीजन हो जाएगा। ओके, चलिए शुरू करते हैं। Nature of roots. ओके, तो ये रूट्स क्या होता है? वैसे इन जनरल हम देखें तो रूट्स का मतलब होता है किसी भी इक्वेशन का सॉल्यूशन। हमारा चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है QUADRATIC EQUATION। तो QUADRATIC EQUATION के जो सॉल्यूशन होते हैं उन्हें हम बोलते हैं रूट्स। अब देखिए नेचर, Nature of roots, यानी कि इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि रूट्स कैसे हैं, रियल हैं या फिर रियल नहीं है। ओके, कैसे हैं, उनका नेचर क्या है वो हम पता करेंगे। चलिए देखते हैं। आपको पता है कि a x square plus b x plus c is equal to zero, ये स्टैंडर्ड फॉर्म होता है किसी भी QUADRATIC EQUATION का। विद नेसेसरी कंडीशन क्या बताया था मैंने आपको, ए ज़ीरो नहीं होना चाहिए। ओके, अगर ए ज़ीरो हो गया तो हमारा फर्स्ट टर्म गायब हो जाएगा, तो ये कैसा हो जाएगा, लीनियर टर्म हो जाएगा, यानी लीनियर इक्वेशन हो जाएगा, है ना। ये हमने पहले पढ़ा था standard form of the QUADRATIC EQUATION, इसकी ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, लेकिन मैंने सोचा आपको बता दूँ। अब देखिए QUADRATIC FORMULA हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, QUADRATIC FORMULA, जिसको हम क्या कहते हैं, दूसरा नाम क्या है इसका, श्रीधराचार्य फॉर्मूला। कैसे बनाया था, कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से डिराइव किया था हमने इसको। क्या था, x is equals to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ये हमारा क्या था, QUADRATIC FORMULA था। अब देखिए Nature of roots निकालने के लिए आपको जो ये टर्म दिख रहा है b square minus four a c, जो रूट के अंदर है, यहाँ पे लिखा है देखिए मैंने b square minus four a c, इसको हम बोलते हैं discriminant. ओके, क्या बोलते हैं, discriminant. अब इसको ये वर्ड क्यों पढ़ा है discriminant, इंग्लिश टर्म के हिसाब से, यानी इंग्लिश मीनिंग के हिसाब से discriminant कौन होता है, जो डिस्क्रिमिनेशन करता है, है ना, जो भेदभाव करता है, डिस्क्रिमिनेशन। ओके, तो ये जो एक्सप्रेशन है b square minus four a c, ये डिस्क्रिमिनेट करता है रूट्स के बीच में, यानी रूट्स में भेदभाव करता है कि ये रियल है, ये नॉट रियल है। ओके, इसलिए इसका नाम पड़ा है discriminant. इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल डी से, discriminant को। ठीक है, रूट नहीं होता, रूट के अंदर वाला part, b square minus four a c. अब देखिए कैसे पता चलता है रूट्स का नेचर। अगर डी की वैल्यू नेगेटिव आए, यानी कि लेस देन जीरो, ओके, डी की वैल्यू आ जाए फॉर एग्जांपल माइनस का ट्वेंटी फाइव मान लीजिए। ओके, तो हम जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो रूट के अंदर आएगा माइनस का ट्वेंटी फाइव, है ना। जब हम QUADRATIC FORMULA में पुट करेंगे तो ये हो जाएगा रूट का माइनस का ट्वेंटी फाइव। तब मैंने आपको बताया था किसी भी नेगेटिव नंबर का रूट पॉसिबल नहीं है, है ना। कोई ऐसा नंबर आप मुझे बता नहीं सकते जिसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस का ट्वेंटी फाइव आ जाए। आ सकता है क्या? नहीं, है ना। तो हमने तब बताया था जब कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड कर रहे थे, तो इस केस में हम क्या लिखते थे, रूट्स आर नॉट रियल, यानी कि रूट्स आर इमेजिनरी। अगर d की वैल्यू लेस देन जीरो आ जाए, यानी कि d की वैल्यू नेगेटिव हो, तो हम क्या लिखेंगे, नो realroots एग्जिस्ट और द रूट्स आर इमेजिनरी। इतना समझ में आया आपको, है ना। हम ये क्यों कर रहे हैं NATURE OF ROOTS? देखिए, हम अगर मान लीजिए आपको कोई QUADRATIC EQUATION दे रखा है, आप उसको सॉल्व करने लगे, लास्ट में जाके आपको पता चला कि वो उसके imaginary roots हैं, तो रूट्स तो आएंगे ही नहीं। तो आपने इतनी मेहनत करी, अगर कोई आपसे पूछे इसके रूट्स होंगे या नहीं, तो आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा QUADRATIC EQUATION, सॉरी QUADRATIC FORMULA लगा के। आप उससे बचने के लिए क्या कर सकते हैं, QUADRATIC FORMULA का यूज़ किए बिना आप discriminant को यूज़ करके पता कर सकते हैं कि आपके रूट्स जो हैं रियल हैं या नहीं। अगर रियल है तो आप सॉल्व कर लीजिएगा, अगर इमेजिनरी है तो वहीं छोड़ दीजिए, है ना, थोड़ा टाइम बचेगा आपका। ओके, अब देखिए d की वैल्यू ज़ीरो आ जाए, discriminant अगर ज़ीरो आ जाए, यानी कि रूट के अंदर ज़ीरो आ जाएगा, है ना, रूट के अंदर ज़ीरो आ जाएगा, तो ज़ीरो का रूट तो ज़ीरो ही हो गया। तो हम इस केस में कहते हैं there are two equal roots. क्या है, there are two equal roots. हम जो रूट्स होते हैं उसको रिपीट कर देते हैं। ओके, आप टेंशन मत लीजिए अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो, सबका एक एक एग्जाम्पल है आगे वीडियो में, इसको देखिएगा तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट देखिए, अगर d ग्रेटर देन ज़ीरो है, यानी कि पॉजिटिव वैल्यू आई है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे d की वैल्यू प्लस का ट्वेंटी फाइव हो जाए, ओके, तो रूट के अंदर प्लस का ट्वेंटी फाइव आएगा, तो आप बता सकते हैं ये क्या होगा, प्लस माइनस फाइव होगा, है ना। रूट ट्वेंटी फाइव क्या होगा, प्लस माइनस फाइव होगा। तो इसका मतलब हमें दो आंसर मिलेंगे, तो हम क्या कहेंगे, two distinct real roots. Okay, एक बार और दोहरा लेते हैं। देखिए, अगर d की वैल्यू नेगेटिव हो, लेस देन ज़ीरो हो, तो नो realroots या फिर imaginary roots जो आप बोलना चाहें। अगर d की वैल्यू ज़ीरो आ जाए तो इसका मतलब है टू इक्वल realroots, यहाँ पे भी रियल ही होते हैं। ओके, ये भी रियल है। और d की वैल्यू पॉजिटिव आ जाए तो भी क्या आएगा, टू distinct real roots है, यहाँ पे भी रियल मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि दो केसेस में आपको रियल वैल्यूज मिल रही हैं, है ना। d is equal to zero पे भी रियल है और d ग्रेटर देन ज़ीरो पे भी रियल है, और नेगेटिव वाले पे क्या आएगा, इमेजिनरी। चलिए एग्जाम्पल से समझ लेते हैं इसको और अच्छे से।
Example 13 देखिए, find the roots of the following quadratic equations if they exist using the quadratic formula. आपसे कह रहा है कि QUADRATIC EQUATIONS के अगर रूट्स एग्जिस्ट कर रहे हैं तो फाइंड कीजिए बाय यूजिंग QUADRATIC FORMULA। अब आपको पता कैसे चलेगा जो अभी हमने discriminant वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा है वो यूज करना है किसी क्वेश्चन में कि नहीं। उसके लिए देखिएगा क्वेश्चन में ऐसा लिखा होगा इफ दे एग्जिस्ट, अगर वो एग्जिस्ट करते हैं तो पहले आपको पता करना पड़ेगा कि रियल है या नहीं। रियल है तो इसका मतलब एग्जिस्ट कर रहे हैं, इमेजिनरी है तो इसका मतलब वो एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं। तो आप पहले discriminant निकालेंगे, पता करेंगे कि वो रियल है या नहीं। अगर रियल है तो सॉल्व कर लीजिएगा बाय यूजिंग QUADRATIC FORMULA। तो देखिए पहला पार्ट क्या है इसका, three x square minus five x plus two is equal to zero. अब यहाँ से देखिए हमें ए, बी और सी की वैल्यू निकालनी होती है, क्योंकि देखिए discriminant में भी क्या होता है, डी की वैल्यू क्या होती है, b square minus four a c. तो देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म होता है आपका a x square plus b x plus c is equal to zero, यही होता है। यहाँ से कंपेयर करिए, करिए और आप ए, बी और सी की वैल्यू निकालिए। तो देखिए ए की वैल्यू क्या होगी, थ्री, जो कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है। बी की वैल्यू क्या होगी, माइनस का फाइव, जो कि एक्स का कोफिशिएंट है, और सी जो कि कांस्टेंट टर्म है वो क्या है, टू। अब देखिए discriminant का फॉर्मूला क्या था, d is equal to b square minus four a c. हम यहाँ पे चेक करेंगे कि ये रियल है कि नॉट रियल है। अब देखिए d is equal to b की वैल्यू पुट कर दी मैंने यहाँ पे, माइनस फाइव का square minus four into three into two. Okay, solve कर लेते हैं इसको। देखिए d is equal to minus five का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का ट्वेंटी फोर। सॉल्व करके कितना आ गया, वन। डी की वैल्यू कितनी आ गई, वन, यानी कि वन है और ये कैसा है, पॉजिटिव है, है ना, वन पॉजिटिव है। तो हम कहेंगे since d is greater than zero so real roots exist. हम कहेंगे डी की वैल्यू पॉजिटिव है इसलिए क्या कहेंगे हम, रूट्स रियल है। जो थर्ड कंडीशन हमने पढ़ी थी वो वाला है, है ना। अब हम QUADRATIC FORMULA यूज कर लेंगे और आंसर निकाल लेंगे। अगर मान लीजिए यहाँ पे लेस देन जीरो आ जाता, यानी कि रूट्स रियल नहीं होते, इमेजिनरी होते, तो हमें इतना वाला जो पार्ट है यहाँ से लेके यहाँ तक का ये पार्ट करना ही नहीं पड़ेगा। ओके, टाइम भी बचेगी, आपकी एनर्जी भी बचेगी, है ना। चलिए देखिए using QUADRATIC FORMULA, QUADRATIC FORMULA क्या है, देखिए x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. अब इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं। देखिए x is equal to minus तो पहले से ही फॉर्मूले में है और बी की वैल्यू भी नेगेटिव है, माइनस का five plus minus under root. अब देखिए b square minus four a c, यहाँ पे वैल्यू पुट करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ये वाली वैल्यू पुट कर दीजिएगा जो हमने डी की वैल्यू निकाली है। ओके, क्योंकि वही तो था d, b square minus four a c. तो यहाँ पे हो जाएगा रूट का one upon two into three.
अब देखिए सॉल्व करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस का फाइव प्लस माइनस वन का रूट क्या होगा, वन ही होगा, अपॉन सिक्स। एक बार हम प्लस का वन लेंगे, एक बार माइनस का वन, तो x is equals to five plus one upon six और x is equals to five minus one upon six. Solve करेंगे, देखिए x is equals to six upon six, that means one हो गया, और x is equals to four upon six, ये कितना हो जाएगा, टू अपॉन थ्री। तो आपके दो रूट्स आ गए, क्या आ गए, so the roots of the quadratic equations are one and two upon three. I hope आपको ये समझ में आएगा ये कौन सा वाला केस है जब d जो है पॉजिटिव हो, d की वैल्यू क्या हो, पॉजिटिव हो, यानी कि real roots हैं, टू distinct real roots, यानी अलग अलग रूट्स हैं। सेकेंड पार्ट है आपका x square plus four x plus five is equals to zero. Okay, अब देखिए कंपेयर करेंगे आप a x square plus b x plus c is equals to zero. इससे कंपेयर करेंगे तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी वन जो कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, बी की वैल्यू आएगी फोर, एक्स का कोफिशिएंट, एंड कांस्टेंट टर्म क्या है सी जो कि फाइव है। अब हम क्या करेंगे, discriminant निकालेंगे। discriminant का फॉर्मूला क्या है, b square minus four a c. Put कर दीजिए value, d is equals to b की वैल्यू क्या है फोर, तो फोर का square minus four into one into five. Solve करेंगे, d is equals to four का स्क्वायर यानी सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा twenty, sixteen minus twenty that means minus का फोर। अब आपने देखा d कैसा है, नेगेटिव आया, यहाँ पे इक्वल टू का साइन मत लगाइएगा, ये लेस देन का साइन लगाइएगा, ठीक है। Since d is less than zero, यानी आप डायरेक्ट लाइन में भी मतलब लिख सकते हैं कि d is negative, since d is negative so no real roots exist, so no real roots exist, या फिर आप कह सकते हैं कि रूट्स आर इमेजिनरी। अब रूट्स इमेजिनरी हैं तो फिर आपको आंसर मिलेगा नहीं, तो आपको बाकी का QUADRATIC FORMULA यूज करके सॉल्व नहीं करना है। समझ में आ गया आपको, है ना। यही फायदा है आपका discriminant पढ़ने का, इसलिए मैंने सोचा आपको अगले एक्सरसाइज में पढ़ने से बढ़िया आप यहीं पे पढ़ लीजिए। ओके, अब देखते हैं हम थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट है आपका two x square minus two root two x plus one is equal to zero. अब देखिए यहाँ से आपको ए की वैल्यू क्या आएगी टू, जो कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, बी की वैल्यू क्या आएगी माइनस का टू रूट टू जो कि एक्स का कोफिशिएंट है, और कांस्टेंट टर्म क्या है वन। ओके, इतना तो आपको समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, डी की वैल्यू निकालेंगे। डी का फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four a c. Root के अंदर वाला जो टर्म होता है उसको कहते हैं हम discriminant. अब देखिए वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो d is equals to b की वैल्यू क्या है माइनस का टू रूट टू, इसका स्क्वायर हो जाएगा minus four into two into one. Solve करेंगे तो देखिए d is equals to two root two का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा एट, माइनस फोर टू ज़ा एट, तो एट माइनस एट कितना हो जाएगा जीरो।
D की वैल्यू ज़ीरो आ गई, तो मैंने क्या बताया था आपको कि दो रूट्स तो होंगे, ठीक है, लेकिन कैसे होंगे, equal roots होंगे। तो हम लिखेंगे two equal real roots exist, दो equal roots होंगे। अब देखिए QUADRATIC FORMULA लगा लेते हैं हम और सॉल्व करके आंसर निकाल लेते हैं। तो using quadratic formula x is equals to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. मैंने बोला है आपको हमेशा फॉर्मूला ज़रूर लिखिएगा, उसके भी मार्क्स मिलते हैं। ओके, अब देखिए b की वैल्यू पुट कर देते हैं, माइनस तो फॉर्मूले में है, b की वैल्यू है माइनस का two root two plus minus under root, देखिए b square minus four a c की वैल्यू हम पहले ही निकाल चुके हैं, जीरो आई थी, वो हम रख देंगे यहाँ पे जीरो अपॉन टू ए है तो टू इंटू टू, जीरो का रूट क्या होगा, जीरो ही होगा, तो आपके पास बचेगा two root two upon four, है ना। अब देखिए हमने बोला था कि यहाँ कैसे रूट्स होंगे, टू equal roots होंगे, टू equal roots होंगे, यानी कि आप क्या करेंगे, आपके आंसर को रिपीट कर देंगे। तो पहले इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ये हो जाएगा root two upon two. So the roots of the equation are root two upon two comma root two upon two, क्योंकि यहाँ पे देखिए सेकंड पार्ट कुछ है ही नहीं जो हम प्लस माइनस करके लें, तो हम उसको क्या करेंगे, रिपीट कर देंगे। तो आपने देखा एग्जाम्पल के फर्स्ट पार्ट में d की वैल्यू जो थी वो ग्रेटर देन ज़ीरो आई थी, यानी कि कैसी आई थी, पॉजिटिव आई थी, तो हमारे रूट्स कैसे थे, रियल थे। सेकेंड एग्जाम्पल में d जो था लेस देन ज़ीरो आ रहा था, नेगेटिव का आ रहा था, तो कैसे रूट्स थे, imaginary roots थे। ओके, कैसे रूट्स थे, इमेजिनरी, या फिर आप बोल सकते हैं नॉट रियल, जो आपको अच्छा लगे वो लिख सकते हैं आप। और थर्ड एग्जाम्पल जो थर्ड पार्ट था d is equal to zero आया था उसमें, तो वो कैसे थे, equal roots थे। आई होप आपको NATURE OF ROOTS समझ में आया होगा। अब हम देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल को। Example 14 देखिए, find the roots of the following equations. ध्यान दीजिएगा यहाँ पे लिखा है इक्वेशंस, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। ओके, एंड फर्स्ट पार्ट क्या है उसका, x plus one upon x is equal to three such that x should not be equal to zero. अब देखिए यहाँ पे इन्होंने इक्वेशन क्यों लिखा है, क्योंकि दिखने में ये क्वाड्रेटिक नहीं है, लेकिन जब हम सॉल्व करेंगे तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बदल जाएगी। और ये साइड में देखिए x not equal to zero क्यों दे रखा है, क्योंकि देखिए x यहाँ पे डिनोमिनेटर में भी है, अगर वो जीरो हो जाएगा तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, इसलिए इन्होंने बोला है कि x की वैल्यू जीरो नहीं आनी चाहिए। जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी x की वैल्यू जीरो नहीं आ रही है। अब देखिए क्या करेंगे हम, पहले इसको क्वाड्रेटिक बनाते हैं। कैसे बनाएंगे, एलसीएम ले लेते हैं, डिनोमिनेटर में कभी वेरिएबल को नहीं छोड़ेंगे, ध्यान दीजिएगा, कभी भी डिनोमिनेटर में रूट को नहीं छोड़ते हैं और कभी भी डिनोमिनेटर में वेरिएबल को नहीं छोड़ते हैं। तो देखिए एलसीएम लेंगे, क्या आएगा, x आएगा, एक्स एलसीएम हो गया। अब देखिए यहाँ पे x की कमी है तो x ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, जो कि हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, देखिए दोनों का एलसीएम सेम है यहाँ पे सेकेंड टर्म का, तो वन एज इट इज आ जाएगा is equals to three. Cross multiply कर लेते हैं, देखिए थ्री के नीचे वन लगा लीजिए और क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो आपके पास आएगा x square plus one is equals to three x, ये एक्स वहाँ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, अब देखिए थ्री एक्स को लेफ्ट हैंड साइड में ले जाइए ताकि हम एक QUADRATIC EQUATION को फॉर्म कर सकें। तो देखिए माइनस हो जाएगा, वहाँ जाएगा x square minus three x plus one is equal to zero. अब तो आपका QUADRATIC EQUATION बन गया। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं बाय यूजिंग QUADRATIC FORMULA। तो देखिए ए की वैल्यू है वन जो कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, बी की वैल्यू है माइनस का थ्री जो कि एक्स का कोफिशिएंट होता है, सी की वैल्यू है वन जो कि कांस्टेंट टर्म होता है। अब देखिए QUADRATIC FORMULA क्या होता है, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two e. Okay, value put कर देते हैं, माइनस साइन फॉर्मूले में है, बी की वैल्यू भी नेगेटिव है, माइनस का थ्री है ना, plus minus under root b square यानी माइनस थ्री का square minus four a c है तो four into one into one upon two a यानी टू इंटू वन। सॉल्व करेंगे, देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो x is equal to three plus minus three का स्क्वायर हो जाएगा नाइन माइनस फोर रूट के अंदर है अपॉन टू। अब देखिए x is equal to three plus minus root five upon two, five का रूट तो निकल नहीं सकता, पॉइंट में आ जाएगा लेकिन हमें उसको नहीं करना है। ओके, तो देखिए एक बार हम प्लस का रूट फाइव लेंगे, एक बार माइनस का, तो आपके पास आएगा x is equal to three plus root five upon two और x is equal to three minus root five upon two. So the roots of the equations are three plus five, sorry three plus root five upon two and three minus root five upon two. अब आप पूछ रहे होंगे कि मैंने इसमें तो discriminant नहीं निकाला, तो आपने ये भी तो देखा कि क्वेश्चन में ये नहीं लिखा कि इफ दे एग्जिस्ट। अगर इस टाइप के क्वेश्चन पूछा है ना, इफ दे एग्जिस्ट या इज इट पॉसिबल, तब हम यूज करते हैं डी को, ओके, जो कि क्या है, discriminant. सेकेंड पार्ट देखते हैं इसका। सेकेंड पार्ट देखिए, one upon x minus one upon x minus two is equals to three such that x should not be equal to zero और टू। अब देखिए क्यों नहीं होना चाहिए, अगर x ज़ीरो हो जाएगा तो देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, ज़ीरो, जिससे क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड। आपको पता होगा कि डिनोमिनेटर में अगर ज़ीरो आ जाता है तो क्या हो जाता है, ये नॉट डिफाइंड होता है, क्योंकि ज़ीरो से डिवीजन पॉसिबल नहीं होता है, नॉट डिफाइंड, राइट। अब देखिए अगर टू रख देता हूँ मैं x की वैल्यू, तो देखिए ये वाला टर्म ज़ीरो हो जाएगा, टू माइनस टू ज़ीरो हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि x की वैल्यू ज़ीरो नहीं आनी चाहिए और टू नहीं आनी चाहिए। तो देखिए पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, एलसीएम लेके QUADRATIC EQUATION बना लेते हैं। तो देखिए मैंने पहले क्वेश्चन लिख लिया है, one upon x minus one upon x minus two is equal to three. अब देखिए एलसीएम क्या आएगा, दोनों का प्रोडक्ट। अगर दोनों डिनोमिनेटर अलग अलग होते हैं तो उनका प्रोडक्ट ही उनका एलसीएम होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x into x minus two. यहाँ पे किसकी कमी है, x माइनस टू की कमी है, तो ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए x माइनस टू को, तो ये हो जाएगा x माइनस टू।
माइनस दूसरे वाले में देखिए डिनोमिनेटर में किसकी कमी है, x की कमी है, तो देखिए ऊपर x को मल्टीप्लाई कर दीजिए, minus x is equals to three. Solve कर लेते हैं, देखिए x से x कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा माइनस का टू अपॉन इस x को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हो जाएगा x square minus two x is equals to three. अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री के नीचे वन रखिए और क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आपके पास आएगा minus two is equals to three, दोनों में मल्टीप्लाई होगा इसमें, है ना, तो आपके पास आएगा three x square minus six x. अब देखिए एक्स स्क्वायर को पॉजिटिव रखने की कोशिश करते हैं हम, तो माइनस टू को ले जाइए राइट हैंड साइड में, प्लस हो जाएगा, तो आपके पास आएगा three x square minus six x, ये तो पहले से ही थे, प्लस टू जो कि अब आया है इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब देखिए ए की वैल्यू क्या होगी, थ्री जो कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, बी की वैल्यू माइनस सिक्स जो कि एक्स का कोफिशिएंट है, और constant term two. Quadratic formula लगा लेते हैं, फॉर्मूला है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देंगे, x is equals to minus b की वैल्यू है माइनस का six plus minus under root b square यानी माइनस बी का, सॉरी माइनस सिक्स का square minus four a c यानी four into three into two upon two a यानी टू इंटू थ्री। सॉल्व करेंगे तो देखिए x is equals to six plus minus under root के अंदर thirty six minus twenty four upon six. Solve कर लीजिए और इसको x is equals to six plus minus root twelve upon six, जो कि क्या हो जाएगा, देखिए रूट ट्वेल्व कितना हो जाएगा, टू रूट थ्री, तो six plus minus two root three upon six. आप देख सकते हैं कि सिक्स और टू रूट थ्री में से टू कॉमन आ रहा है, तो टू कॉमन ले लीजिए ताकि हम सिंप्लीफाई कर सकें। तो x is equals to two common ले लिया मैंने, तो अंदर बचा three plus minus root three upon six. Two से ये सिक्स कट जाएगा, टू थ्री से सिक्स, तो आपके पास बचा three plus minus root three upon three. एक बार हम प्लस का लेंगे, एक बार माइनस का लेंगे रूट थ्री, तो आपके पास रूट्स क्या हो जाएंगे, तो roots of the equations equation are three plus root three upon three and three minus root three upon three. I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन का यूज़ करिए, और अगर आप मेरी वीडियो से रिलेटेड कोई फीडबैक देना चाहते हैं जिससे कि मेरी वीडियोस और इम्प्रूव हो सकें, या आप चाहते हैं कि इसमें ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, तो प्लीज़ मुझे बताइएगा ताकि मैं उसको कंसिडर कर सकूँ। Thank you, have a nice day.